Hello friends, welcome back on my YouTube channel. दोस्तों आज की इस video me mai apko batane wala hoon, अगर आपके मोबाइल में भी कॉल आते ही ऑटोमेटिक कट हो जाती है, जैसे ही आप कॉल उठाने की कोशिश करते हो वो ऑटोमेटिक कट हो जाती है, या फिर आप किसी को कॉल करते हो तो ऑटोमेटिक वो कट हो जाती है, ठीक है, एक बेल के बाद वो अपने आप कट जाती है। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को आपको कैसे सॉल्व करना है मैं आपको दो सेटिंग बताऊंगा, ठीक है। रीज़न दोस्तों इसके कई सारे हो सकते हैं, नेटवर्क प्रॉब्लम भी हो सकती है, लेकिन मैं आपको दो मेन सेटिंग बता देता हूँ, ये काफ़ी सारे लोगों की इसकी वजह से भी होती है प्रॉब्लम, ठीक है। तो इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोर कनेक्शन सेटिंग्स का, ठीक है, या फिर आप ऊपर सर्च भी कर सकते हो। उसके बाद आपको मोबाइल नेटवर्क पे क्लिक करना है और अगर आपके मोबाइल में वोल्ट कॉल ये ऑफ़ है, इसको आपको सबसे पहले ऑन करना है। उसके बाद आपको चेक कर लेना है, ये पहली सेटिंग है, ठीक है। अभी से इसके बाद दूसरी सेटिंग भी बताऊंगा मैं आपको। उसके बाद नेटवर्क मोड पे जहाँ पे आपका ऑटो कनेक्टेड होने चाहिए, जैसे ही आपकी कॉल आती है, किसी की आपको कॉल आती है, वो ऑटोमेटिक टू जी में कन्वर्ट हो जाता है। क्योंकि अगर आप कोई ऐसे एरिया में रहते हो जहाँ पे नेटवर्क की थोड़ी प्रॉब्लम है, तो फिर ये ऑटो कनेक्टेड ये अपने आप मैनेज कर लेता है नेटवर्क, ठीक है। तो उसके बाद आपको दूसरी सेटिंग कौन सी कर लेनी है, आपको ऊपर सर्च में सर्च करना है सिंगल टैब मोड, ठीक है। उसके बाद आपको इसको ओपन करना है। उसके बाद आपको देख लेना है, अगर आपका जी ऑन है इसको आपको ऑफ़ कर देना है, ठीक है। ये ऑन नहीं होना चाहिए आपका, अगर ये ऑन है इसको ऑफ़ कर देना है, ठीक है। इसको ऑफ ही रहने देना है, इसकी वजह से ये होता है, ठीक है। इस अगर ये जिनका भी ये ऑन होता है तो भी सिर्फ, सिर्फ एक बेल के बाद ऑटोमेटिक कॉल कट हो जाती है, ठीक है। तो आपको इसको ऑफ पे रखना है, ठीक है। तो दोस्तों इस video में बस इतना ही, ये दो सेटिंग ज़रूर करें आप, और इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन है तो इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हो, नीचे आईडी का लिंक दिया गया है। Thank you.